Hello student, how are you? Fine, fantastic, very good. हम बात कर रहे हैं chapter seventh about the plant, getting about the plant. ये काफ़ी कुछ हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। We have done about the leaf and stem, ठीक है। तो लास्ट वाले वीडियो भी वॉच करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज अपन नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, that is root. आज कौन सा टॉपिक है? रूट के बारे में, ठीक है। तो रूट के बारे में आप काफ़ी कुछ जानते हो, आपने प्लांट को देखा होगा, है ना। प्लांट, ये बच्चे कुछ प्लांट को पानी दे रहे हैं यहाँ पर, राइट। तो ये प्लांट है वो कैसे एकदम स्ट्रेट रहता है, कैसे वो लॉन्ग टाइम तक वैसा का वैसा रहता है, क्या होता है? अगर सिर्फ आप एक प्लांट है उसको रूट काट दो, रूट मीन्स रूट वा, रूट वाला पार्ट कौन सा होता है जो कि प्लांट का ग्राउंड के अंदर होता पार्ट, वो that is root, ठीक है। अब it is not compulsory that जो ग्राउंड के अंदर है वो हर पार्ट, हर प्लांट के लिए वो पार्ट रूट ही है। It is not compulsory. अगर जो पोटैटो होता है उसके अंदर ग्राउंड में क्या होता है, जो पोटैटो होता है वो क्या है, स्टेम है, है ना, तो रूट नहीं है। उसके बाद पोटैटो के अंदर से फिर बाद में रूट निकलती है, ठीक है। टर्मरिक है, ये भी क्या है, जिंजर है, ये, ये स्टेम वाले पार्ट, not root, ground के अंदर लेकिन रूट नहीं है, ठीक है। वैसे वैसे सीड भी होते हैं जो कि ग्राउंड के अंदर होते हैं, right, like that ground nut है ना, मूंगफली कहाँ होता है, ग्राउंड के अंदर होता है। तो ये कंपलसरी नहीं है कि सब रूट ग्राउंड के अंदर ही होती है, ठीक है। कुछ और पार्ट भी होता है वो ग्राउंड के अंदर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर रूट के मेन फंक्शन कौन कौन से हैं, मेन बातें क्या है रूट में, तो मैं यहाँ बता रहा हूँ शॉर्ट में कि रूट क्या क्या करती है। एक तो फर्स्ट, फर्स्ट पॉइंट है कि रूट है प्लांट को स्ट्रेट होल्ड करती है, ठीक है, होल्ड टू प्लांट, ये मेन फंक्शन हो गया रूट का, ठीक है। ये लिखो आप फटाफट कि रूट का मेन काम क्या है, रूट को प्लांट को होल्ड करती है, राइट। स्टैंड अपराइट, ये भी एक काम है जो कि स्टेम का भी था। स्टैंड अपराइट मीन्स क्या होता है, स्ट्रेट। अगर रूट ना हो तो प्लांट एकदम नीचे गिर जाएगा, right. Root work like anchor, A N C H O R, ठीक है। एंकर क्या होता है, जो होता है ना वो एक शिप होती है, शिप रिवर के किनारे पर जो शिप को होल्ड करने के लिए अपन इस टाइप का एक लगाते हैं, इस टाइप का, ठीक है, जिससे किनारे पर वो शिप खड़ी रहती है, पीछे थ्रेड लगा होता है, तो उसको अपन एंकर बोलते हैं। तो सेम वैसे वैसे जो प्लांट होता है, प्लांट को भी होल्ड करने के लिए रूट इस तरह से एंकर की तरह काम करती है। तो root are also called anchor, root को अपन एंकर भी कहते हैं। इसके अलावा और फंक्शन क्या है रूट के, दो, दो हो गए, you will write these both function. Third और फंक्शन क्या है, third root absorb the water, एब्जॉर्ब वाटर, ये भी फंक्शन है रूट का, रूट वाटर को एब्जॉर्ब करती है, ठीक है। तो ये तीनों फंक्शन है, ये आपको नोट करना है, क्लियर। फिर देखो इसमें एक सिक्स दे रखी है एक्टिविटी, इसमें क्या दे रखा है आपको, दो ऐसे पॉटेड प्लांट लेना है, उसमें एक प्लांट की आपको रूट कट कर देनी है जस्ट लाइक दिस, और एक प्लांट की रूट आपको ऐसी वैसी रखनी है। दोनों को आपको सनलाइट पर रखना है, है ना, आपको ऑब्जर्व करना है थ्री फोर डेज बाद में कौन सा प्लांट हेल्दी रहता है। तो ऑब्वियसली ये वाला प्लांट हेल्दी रहेगा, ठीक है, और ये वाला प्लांट क्या होगा, इसकी लीफ सूख जाएगी, ये मर जाएगा। तो ऐसा क्यों हुआ? बिकॉज इस प्लांट की लीफ आपने कट दी, ठीक है, कट कर दी, लीफ कट कर दी तो लीफ एब्जॉर्ब करती है वाटर को, तो ये वाटर एब्जॉर्ब कर नहीं पाया। अगर वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पाया तो फिर मीन्स ये प्लांट की जो लीफ होती है जहाँ पर फूड बनता है, तो फूड नहीं बन पाया। अगर फूड नहीं बन पाया तो उसको एनर्जी मिले नहीं, और एनर्जी नहीं मिली तो फिर ये मर गया, है ना, सिंपल सी बात है। और इस प्लांट को रूट वाटर एब्जॉर्ब कर रही थी, है ना, लीफ के अंदर वाटर प्रॉपर आ रहा था, है ना, और लीफ प्रॉपर फूड बना रही थी, और इस, आ, प्लांट को फूड मिल रहा था, एनर्जी मिल रही थी, दैट्स वाई इट सर्वाइव. ये जिंदा था, ये सर्वाइव कर रहा था। तो इट मीन्स रूट है वो क्या करती है, वाटर को एब्जॉर्ब करती है, इसका मेन फंक्शन है, ठीक है। इसके अलावा अगर इतना बड़ा एक नीम का प्लांट है, किसका प्लांट, ट्री है ना, ट्री, अगर मैं इस ट्री की रूट कट कर दूँ, है ना, बहुत लंबी लंबी होती है रूट नीम प्लांट की, अगर रूट कट कर दूँ तो क्या ये प्लांट खड़ा रह पाएगा? नहीं कर रहा, नहीं है ना, बिकॉज इस प्लांट की जो रूट है बहुत ही लंबी होती है, गहरी होती है सॉइल के अंदर, और इस प्लांट को स्ट्रेट खड़ा रखती है, ठीक है। तो long, long roots of plant hold to plant upright, plant को होल्ड रखती है, सीधा खड़ा रखती है। तो ये भी एक फंक्शन है, और ये एक्टिविटी आपके सिक्स, सिक्स से वाली है, ये प्रूव कर रही है कि प्लांट की रूट वाटर एब्जॉर्ब करती है। फिर देखो सेवन एक्टिविटी क्या दे रखी है, these are sprouted seed. Sprouted seed क्या होते हैं? अंकुरित सीड कहते हैं इनको अपन। ये हमारे बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं, अच्छे होते हैं। Young plant grows on cotton wool, ठीक है। तो ये जो इस टाइप के सीड होते हैं ना, इनको बोलते हैं अपन स्प्राउटेड सीड। क्या बोलते हैं इसको? स्प्राउटेड सीड, अंकुरित सीड, जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होती है। करना इसको कैसे अपन यूज, यूज़ करते हैं, एक कॉटन का क्लॉथ लो, कॉटन क्लॉथ लो, इसके अंदर ये पानी, थोड़ा पानी डाल दो, वेट कॉटन क्लॉथ, ठीक है, उसमें सीड डाल दिए, सीड मीन्स ग्राम सीड है या फिर, अ, वीट सीड है, कोई भी डाल दो, सीड डाल दिए, उसको अपन ने बाइंड कर दिया, बांध दिया, और बांध करने के बाद, बा-, बांधने के बाद करीबन वन टू डेज़ बाद में, ठीक है, वन टू डेज़ बाद में या फिर नाइट में रख दो, सुबह देखते हैं तो उसमें से वाइट वाइट आपको रूट दिखती है, ठीक है, क्या दिखती है, रूट। तो ये रूट दिखती है white white, it means these are what, these are sprouted seed, ये ग्रोइंग सीड है, ठीक है, ये सीड ग्रो कर रहे हैं, क्लियर। तो ये ग्रोइंग सीड है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारा प्रोटीन होता है, न्यूट्रिएंट होते हैं, है ना, ऐसे सीड खाता है तो बॉडी हेल्दी रहता है, ठीक है। तो क्या लिखा है यहाँ पर, was it easy to separate the cotton wool from the roots. अगर, अ, कॉटन के अंदर, कॉटन वाले क्लॉथ्स के अंदर इस टाइप के सीड जिसमें से वाइट वाइट रूट आ रखी है, इनको अगर अलग करना चाहे तो बहुत मुश्किल अलग करना, बिकॉज ये रूट है वो कॉटन के अंदर फंस गई है, ठीक है। In activity 6 we could not easy pull out the plants from the, uh, soil, right. We dug the, uh, them out, the roots help in folding the plant. ये क्या बता रही है कि ये एक्टिविटी क्या बता रही है कि प्लांट है, उसकी रूट होती है, वो प्लांट को एकदम होल्ड करती है। जैसे से, जैसे आपने इस एक्टिविटी में जो कॉटन था, इस कॉटन के अंदर ये रूट फंस चुकी है, अब निकालना थोड़ा मुश्किल है। वैसे वैसे प्लांट की जो रूट होती है वो सॉइल के अंदर फंस जाती है और वो प्लांट को होल्ड करती है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी प्रूव करे कि प्लांट की रूट होती है वो एंकर की तरह काम करती है और प्लांट को होल्ड करती है, ठीक है। तो तीनों जो फंक्शन बताए थे ऊपर आपको वो प्रूव कर रहे हैं अपन, राइट। फिर एक्टिविटी 8 है, इस पर क्या देखा केयरफुली, क्या लिखा हुआ है इसके अंदर, look at the roots of this gram plant you have pulled out from the cotton wool, do they look like the roots shown in figure. चलो ये देखो, ये प्लांट, ये रूट, ये जो आपने ना, अ, जो ग्राम के सीड थे ये वाले, इसको आपने कॉटन क्लॉथ में रखा था तो उसमें वाइट वाइट टू पार्ट्स आ चुके थे, ठीक है। तो जो ये वाला पार्ट है नीचे जो ग्राउंड के अंदर जाता है उसको बोलते हैं अपन रूट पार्ट, और जो ऊपर जाता है उसे बोलते हैं अपन सूट पार्ट। क्या बोलते हैं, सूट एंड रूट। ये दो पार्ट होता है जब सीड से निकलते हैं। ये बनता है आपका स्टेम और ये बनाता है आपका रूट, क्लियर। अब देखो इधर 9 एक्टिविटी में क्या दे रखा है, इसमें रूट के टाइप बता रखे हैं। देखो इधर इस रूट और इस रूट में क्या फ़र्क है, ये जो रूट है, इस रूट में और इस रूट में बहुत ही फ़र्क दिख रहा है आपको कि ये जो रूट है इसमें कोई आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि कौन सी रूट की ब्रांच कौन सी है, बट इसमें एक मेन ब्रांच दिख रही है आपको, ये मेन रूट दिख रही है, ठीक है। फिर उसके बाद साइड में से रूट निकली हुई है, राइट। बट इसमें तो कोई मेन रूट नहीं दिख रही है, सब ऐसे उलझी हुई है, है ना, नेट लाइक स्ट्रक्चर, राइट। तो इस टाइप की जो होती है रूट जिसमें नेट लाइक बनता है स्ट्रक्चर, उन्हें बोलते हैं फाइब्रस रूट। क्या बोलते हैं? Fibrous root. और जो इस टाइप की रूट होती है इसमें एक मेन रूट होती है, क्या होती है? Main root. Main root means जो सबसे बड़ी है, ये वाली है, ठीक है। उसके बाद साइड में से रूट निकलती है, इनको अपन साइड रूट भी कहते हैं या फिर इनको अपन सेकेंडरी रूट भी कहते हैं। मेन रूट को अपन बोलते हैं प्राइमरी रूट। क्या बोलते हैं? Primary root. और जो साइड में निकलते हैं ना, इनको बोलते हैं अपन सेकेंडरी रूट। क्या बोलते हैं? Secondary root. तो जिसमें प्राइमरी और सेकेंडरी रूट होती है उन्हें अपन बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको? देखो इधर, ओके, टैप रूट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको? Tap root. तो ये पॉइंट आपको लिखने हैं, नोट करने हैं यहाँ से। For root of the kind shown in figure, the main root is called tap root and the small, uh, smaller roots are called lateral root. तो जो रूट, ये तो मेन रूट है, फिर ये साइड में से निकल रही है, इनको अपन सेकेंडरी रूट भी कहते हैं और इनको एक और नाम दे रखा है लेटरियल रूट। क्या बोलते हैं? लेटरियल रूट। तो ये लेटरियल रूट है साइड वाली, और ये मेन रूट है, ठीक है। और जो इस टाइप की जो होती है रूट हम बोलते हैं अपन tap root, right. Don't have any main root, all, uh, root seem similar and these are called fibrous root. जिस रूट में सब रू-, सारी रूट है वो सेम सेम दिखती है, we can not identify, uh, about any root. किसी एक पर्टिकुलर रूट के बारे में अपन आइडेंटिफाई कर नहीं पाते हैं, तो वो क्या है? फाइब्रस रूट है, ठीक है। तो फाइब्रस रूट क्या होता है? Roots in plant that make a net like structure and we can not find out about any of particular root are called fibrous root. ये ऐसे आप अपने मन से भी डेफिनेशन बना सकते हो। And those root which have a main root that is called tap root and side root that is called lateral root. ठीक है, इसमें एक मेन रूट होती है और लेटरल रूट होती है, ऐसी रूट को अपन बोलते हैं टैप रूट। क्या बोलते हैं इनको? Tap root. तो रूट है वो टू टाइप की होती है, तो टैप रूट और एक, एक होती है आपके फाइब्रस रूट। तो यहाँ पर दे रखी है, एक तो टैप रूट दे रखी है ये वाली, और एक दे रखी है आपके फाइब्रस रूट। तो इनको देखकर आप अपने वर्ड्स में लिखो डेफिनेशन, रटो मत इसको, है ना। तो इसमें क्या दिख रहा है आपको, इसमें दिख रहा है कि plant which have net like root are called fibrous root and plant which have a main root and then side root are called tap root. तो टैप रूट और फाइब्रस रूट को आप अपने वर्ड्स में लिखना आना चाहिए, क्लियर। फिर देखो एक डिफरेंट क्या है कि जो ये जो फाइब्रस रूट होती है इन प्लांट की जो लीव्स होती है, लीफ के अंदर ये लीफ है, लीफ के अंदर जो वेनेशन होती है ना, वेनेशन में पढ़ा था ना, पढ़ा था आपने, लीफ के अंदर जो लाइंस होती है जो वाटर सप्लाई करती है लीफ के अंदर, उन्हें बोलते हैं वेनेशन। लीफ का, लीफ, लीफ के अंदर वेंस का structure that is called leaf venation. तो यहाँ पर जिसमें फाइब्रस रूट होती है उसमें लीफ वेनेशन होता है पैरेलल। कैसा होता है? पैरेलल, यानी कि वेंस जो होती है वो एकदम ऐसे होती है पैरेलल, ठीक है। लाइक that wheat है या फिर मेज यानी कि मक्का होता है, राइस है, उसमें ऐसी वेन से पैरेलल होती है। तो फाइब्रस रूट होती है जिनकी, उनकी लीफ कैसी होती है? पैरेलल वेनेशन वाली होती है, ठीक है। और जिनकी टैप रूट होती है उन प्लांट की लीफ में वेनेशन कैसा होता है? ये वाला, that is reticulate. क्या बोलते हैं इसको? Reticulate venation. तो ये भी एक डिफरेंट है टैप रूट और फाइब्रस रूट प्लांट के अंदर कि उनकी लीफ में leaf venation different different type का होता है। तो यहाँ पर एक टेबल दे रखी है, ये आप फिल करो, नेम ऑफ प्लांट और types of leaf venation, types of root. तो मैं अगर लेता हूँ यहाँ पर नीम लेता हूँ, चलो ये मैंने नीम ले लिया, ठीक है, और यहाँ लिया मैंने राइस। तो राइस में टाइप्स ऑफ लीफ वेनेशन, तो राइस में कैसा होगा? पैरेलल, ठीक है। और name of leaf venation in the neem, neem में कैसा होता है? रेटिकुलेट। कैसा होता है? रेटिकुलेट, ठीक है। ये तो फिल करो, मैं रफ कर रहा हूँ फिर इसको, मेरे पास स्पेस कम है इसलिए, राइट। फिर देखो इन दोनों के अंदर मैंने नीम और क्या लिया था? राइस लिया था, राइस। तो इसके अंदर टाइप्स ऑफ रूट किस टाइप होगा? तो नीम है तो इसमें कैसा होता है वेनेशन? इसमें होता है रेटिकुलेट, तो इसमें टैप रूट होगी। कैसी होगी? टैप रूट। और राइस में कैसा होगा वेनेशन? पैरेलल, तो इसके अंदर रूट कैसी होगी आपके? फाइब्रस रूट, राइट। तो ये आप रूट के टाइप फटाफट नोट करो, क्लियर। चलो उसके बाद इस वाले पोर्शन में क्या देखा, थोड़ा सा पॉइंट है, that is last part of this, uh, root part. Uh, food के काम क्या क्या है। This food travels through the stem, it store the different parts of the plant. Uh, we eat some of these root like that carrot, radish, sweet potato, turnip. हाँ, तो कुछ रूट्स होती है वो फूड स्टोर करती है। मैंने तीन फंक्शन तो लिखा दिया ऊपर आपको स्टार्टिंग में, और एक और फंक्शन ऐड कर दो, some roots store food, some roots store food like that. यहाँ पर एग्जांपल दे रखे हैं, स्वीट पोटैटो है, रेडिश है, टर्निप है, कैरेट है, ये सब रूट्स है जो अपन खाते हैं, इनमें फूड स्टोर रहता है, ठीक है। We also eat many other parts of the plant where the food stored. You think agree that stem is like too many street. Write down the, चलो ये कुछ नहीं है अपना मेन तो फॉर फंक्शन रूट के वो पढ़ लिया आपने, ठीक है, जो मैंने लिखा है तो वो आपको लिखना है। इसके अलावा और क्या लिखना है, फाइब्रस रूट और ये जो टैप रूट, इसकी डेफिनेशन लिखनी है आपको। ये जो ड्राइंग है ये करनी है आपको दोनों की, ठीक है ना। इसके अलावा ये टेबल ड्रॉ करनी है, ये सारे फंक्शन है आपके, ये आपको नोट करना है कॉपी के अंदर, ठीक है। और देखो ये जो ड्राइंग है, जो स्प्राउटेड सीड है उसके पार्ट कौन कौन से हैं, it is root part, it is shoot part, ये भी आपको ड्राइंग करना, नोट करना है, ठीक है। फिर ये आपके रूट के फंक्शन, चलिए ये तो आपको सिर्फ फंक्शन लिखा है तो वो लिखना है, बट ड्राइंग कुछ नहीं करनी है यहाँ पर, जो मैंने कहा ये काम आपको करना है, है ना। चलो तो इतना करो, फिर अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे फ्लावर के बारे में। तब तक के लिए thank you, have a good day.